तो यह आप मज़ीक से देखिये और बिजली घड़कती हुई हलो दोस्तों वेल्कम बैक टू माइनी व्लॉग तो आज हम जा रहे हैं बिलासपुर के नलवारी मेले में चलिए तो आप हमार साथ ऐसी व्लॉग में बढ़े हमारा प्रियमित्तर पुनेत यह लक्षे गोलू औ यह आज बिलासपुर आएं तो आज हम इनको अमेले में लेके जा रहे हैं चलिए तो आपको मेला भीखाते हैं ज़िए तो दोल तो आब हम बिलासपुर बस्टेंड क्रोस कर चुके हैं हमारा बिलासपुर का पुर्णम मॉल एक लॉपता मॉल है और भीना बारी इसके कर दो आएं। और यह मेले की शुरुवात हो चुपी है यहां से शॉप्स स्टार्ट हो गई है तो धीरे धीरे आप देखिए और यह मेले में गाड़ियां भी पार्किंग नीचे ही है तो थोड़ा सा जाम लगा हुआ है और हम धीरे धीरे सरकते हुए दिखिए रच काफी जाला है और यह देश यह लोग रजस्तरिय नलवाडी मिला अलांकि इस मेले का समापन हो चुका है अफिशिली तो अब हम नीचे की तरफ जा रहे हैं रश काफी ज्यादा है और कल शायद हॉलिडे भी है तो रश आटमेटिकली काफी ज्यादा बढ़ जाएगा और यह खेल परिसर में पार्किंग बनी हुई है और हम उसी पार्किंग में अपनी गाड़ी लगाएंगे और देखिए और देखिए अब देखते हैं हमें पार्किंग कहा मिलेगी तो उसी हिसाब से गाड़ी लगाएंगे तो बारिश का मौसम भी हो गया है दोस्तों तो देखिए चोटे-चोटे बच्चे मेले में आके कितने खुश हो रहे हैं हर चोटे बच्चे का सपना मेले में जाने का तो अभी हम अपने लिए पार्किंग दून रहे हैं तो पार्किंग के लिए काफी जगा है कोई पेंचन नहीं है तो यह अराम से मिल जाएगी और यह ग्राउंड में बहुत ज़दा खीचड़ है और वो देखिए सामने आपक तो ट्रैक भी दिख रहा होगा तो हम अपनी गाड़ी ही लगा लेते हैं तो यह देखिए दोस्तों यह हमारा कहलूर खेल परिस्तर यह आप जो है रेसिंग ट्रैक देख रहे हैं और सामने जो आपको बड़ी सी बिल्डिंग दिखाई दे रही है वो इंडोर स्टेडियम ह और इसके पीछे होकी ग्राउंड है तो यहां पर कबड़ी वगएरा की प्रैक्टिस करते हैं अथलेट्स तो इसको फिलहाल पार्किंग बनाया गया है यह देखिए आपको थोड़ा उपर से दिखाते हैं यह देखिए नर्वाड मेला विलास्पूर तो बारिश भी काफी यह अच्छी है यह देखिए यह आपने हाँ आपनी गाड़ियां पार्क कर सकते हैं कहलूर स्पूर्स कॉमप्लेक्स यह देखिए दोस्तों यह देखिए दोस्तों आपको शॉप्स दिखाते हैं मेले में तो चुटे-चुटे बच्चे अपने मुमी डैडी के साथ आए हैं तो इसने खुछ हो रहे हैं और यह देखिए शॉप्स अनी शॉप्स हैं मेला है तो शॉप्स को होगी ही यह देखिए मेले में तोते आये हुए हैं और यह देखिए नीचे एक खरगोश दोस्तों अब यहां मेले में आते ही बारिश का महौल है तो अब हम जो है यहां एक खरपाल के नीचे खड़े हो गए हैं और यह देखिए जूला सिल कला हुआ है अभी हम वहां जाएंगे बारिश हो रही है तो अब हम यहां करें हो चुगे हैं तो यह अभी हम दोम के अंदर हैं यह देखिए तो यहां शॉप्स जीड काफी ज्यादा है बाहर बारिश भी हो रही है तो यह देखिए यहां पे जूले लगे हुए हैं तो अभी बारिश भी हो रही है थोड़ी रुकी है यह देखिए जैसा कि हम आपको दिखा रहे थे बारिश काले बादल और यह हमारी गोविन सागर लेक लूनू ग्राउंड और यहां से आप देखिए लोग जूले में देखिए यह हमारा दोम लगा है यह देखिए आपको सुनाई दिया होगा कितने जोर से बिजली गरज रही है तो यह नैचुरली कैप्चर हो गया यह देखिए वह उपर बंदला और दोस्तों यह जो है कुष्टी ग्राउंड है तो देखिए जील का वाटर लेवल भी उतर चुगा है यह कुष्टी ग्राउंड है यह देखिए चोड़े बच्चों के लिए मिक्की माउस और यह आसमान में काले बादल और बिजली गड़कती हुई बारी बारी यह आप मज्दीक से देखिए आज हमने आपको नलवाडी फेर बिलासपुर घुमाया तो हमारे ब्लॉक्स देखने के लिए इसी तरह बने रहिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए तो थैंक्स पर वाचिंग दोस्तों झाल झाल झाल